What kind of politician do you like? I think what Rahul Gandhi has done has also been very impressive because there was a point where people were disrespecting things he was saying and things he was doing and I think he's turned that around by working very hard in a very interesting way. Bollywood के नवाप कही जाने वाली सैफ अली खान ने अपने अलग-अलग किरदारों से लोगों के दिलों में खास जगा बनाई है. Bollywood की सबसी कल्ट फिल्मों में से एक ओम कारा में उनोंने जो लंगडा त्यागी का किरदार निभाया उसकी चाप लोगों के जहन में आज तक है. ऐसे तो सैफ अली खान अपने काम को लेकर सुर्ख्यों में रहते ही है मगर अब उनका राहुल गांधी को लेकर दे गए टिपणी वाइरिल है और इसकी लगातार चर्चा भी हो रही है गोदी मीडिया के मंद से सैफ अली खान ने गोदी आंकर राहुल कवल की उम्मीदों पर जबरदस्त पानी फेट दिया और राहुल गांधी की जम कर तारीफ कर डाली तो ऐसा क्या कह दिया सैफ अली खान ने कि राहुल कवल का मूद देखने लाइक बन गया बताएंगे आगे आपको इस वीडियो में तो वीडियो को अन तक जरूर देखे नमस्कार अदाब आप देख रहे खबर अद्दा और मैं हूँ आपके साथ सुम्बुली रम दोस्तार राहुल गांधी की लोगप्रियता बीते कुछ सालों में कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है जस तरीके से राहुल गांधी जनता के बीच में रहे हैं और अब तो एलोपी बन चुके हैं लेकिन उससे पहले राहूल गांधी की सभी यात्राओं ने राहूल गांधी की पूरी इमेज को बदल कर रख दिया, उनकी पूरी राजनीती को बदल कर रख दिया और लोगों के मन में उन्हें लेकर जो एक छावी बना दी गई थी उसे भी बदलने में राहूल गांधी ने प्रताओं के लावा यूपी एसी कोच हो, मेंटर्स हो या चाहे क्रिकेटर्स हो और अब आक्टर्स भी राहुल गांदी की तारीफ कर रहे हैं। और बड़ी बात ये है कि राहुल गांदी की तारीफ सेफ अली खान गोदी आंकर राहुल कवल के सामने कर रहे थे। जिहां वही राहुल कवल जो गोधी मीडिया के लिस्ट में हमेशा टॉक पर रहते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की तारीफों के लगातार पुल बानते रहते हैं और इस वक्त भी जब सेफ अली खान उनके शो इंडिया टुडे कॉनक्लेव में उनके सामने बैठी हुए थे तब भी राहुल कवल भर पूर कोशिश कर रहे थे कि सेफ अली खान किसी तरीके से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की तारीफ में दो बोल बोल दें लेकिन ऐसा हुआ नहीं उल्टा उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ कर दी दरसल राहुल कवल ने सेफ से सवाल पूछा था कि आपको कौन सा नेता कौन राजनेता पसंद है इस पर सैफ ने जवाब दिया कि मुझे बहादूर और इमानदार राजनिता पसंद है इस पर राहूल कवल ने दोबारा पूछा कि पधान मंत्री नरेंदर मोदी राहूल गांदी से लेकर आप प्रमुख अर्वंद केज्रिवाल तक किसे बहादूर राजनिता मानते हैं जो भारत को भविश्य की ओर ले जा सकते हैं जिसके जवाब में सैफ अली खान ने कहा कि वे सभी बहादूर राजनिता हैं लेकिन मुझे लगता है कि राहूल गांदी नो जो किया है वो भी बहुत प्रभावशाली है एक समय ऐसा भी था जब लोग उनकी कही गई बातों या उनके किये गई कामों का अनादर कर रहे थे मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत ही दिल्चस्प तरीके से कड़ी महनत करके इस स्थिती को बदल दिया है तो सुना आपने सैफ अली खान ये कह रहे हैं कि राहुल गांदी ने खुद को बीत समय में बहुत शार्प किया है और जो खुद पर महनत करी है वो काबले तारीफ है दोस्तों सैफ ने आगे ये भी कहा कि राहुल गांदी को लोगों ने घलत तरीके से दिखाने की उनका मजाक उड़ाने की बहुत कोशिश की लेकिन बावजूद उसके राहुल गांदी हार नहीं माने वो लगातार अपने आपको प्रूफ करते रहे हैं और जब सैफ अली खान ये सारी तारीफे कर रहे थे राहुल गांदी की और उस पर राहुल कवल का जो चेरा था भाई वो देखने लाइक था राहुल कवल के चेरे से होश उड़ गए थे ऐसा लग रहा था कि उनसे बरदाश नहीं हो रहा है कि सैफ अली खान पियम मोदी की बज़ा राहुल गांधी की तारीफ कर रहे हैं कैसे यहां पर खैर गौल करने वाली बात ये भी है कि जब से मोदी सरकार सत्ता में आई है तब से अक्टर्स कलाकारों ने राजनीती और राजनेताओं पर बोलना कम कर दिया है इससे दूरी बना लिया और फिलहाल में तो ये भी देखा गया कि किस तरह बॉलिवूड एक तरफ हो गया और मोदी जी के चरनों में पहुँच गया बगर अब सेफ अली खान ने राखुल गांती की तारीफ कर एक नई डिबेट छेड़ दी है और इसलिए भी सेफ अली खान का ये बयान काफी वारल हो रहा है क्योंकि बहुत समय से बॉलिवूड की तरफ से इस तरह का बयान सुनने को नहीं मिला था तो दोस्तों आपका इस पूरे वीडियो पर क्या कहना है हमें कमेंट कर जोर बताइए वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करें और खबर अड़ा को यूट्यूब पर सबस्क्राइब कर लीजे